नमस्ते छात्रों, YouTube channel IndiaOlddays में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में उत्तर वैदिक काल की सामाजिक स्थिति के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिएगा छात्रों, उत्तर वैदिक काल की राजनीतिक दशा के बारे में, उत्तर वैदिक काल का सामान्य सा परिचय हम लोगों ने देख लिया था, पढ़ लिया था। तो मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँगी कि जो उत्तर वैदिक काल है यह है कब से प्रारंभ हुआ था। तो उत्तर वैदिक काल है, इसका टाइम, टाइम क्या है, एक हज़ार ईसा पूर्व से छह सौ ईसा पूर्व है, ठीक है ना। और इसके पहले हमने ऋग्वैदिक काल के बारे में पढ़ा था, वैदिक काल के बारे में पढ़ा था। तो उन सब के बारे में जान, आपको जानकारी प्राप्त करने के लिए आपको पहले वाले वीडियोस को देखना पड़ेगा। तो चलिए हम पढ़ते हैं अभी उत्तर वैदिक काल की सामाजिक दशा कैसी थी। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, एक हज़ार ईसा पूर्व में क्या है कि भारत में लोहे धातु का प्रारंभ होता है और इससे क्या होता है कि बहुत ही वृहद स्तर पर परिवर्तन देखने को मिलते हैं। चाहे वो राजनीतिक दशा हो, चाहे सामाजिक दशा हो, चाहे धार्मिक दशा हो, सब में बहुत ही परिवर्तन आए थे। इसी प्रकार से समाज में भी कई तरह के परिवर्तन आए थे। अब देखिएगा क्या होता है कि जो उत्तर वैदिक काल है, इसमें जो वर्ण व्यवस्था है उसने बहुत ही वृहद तौर पर अपना स्थान जमा लिया था। वर्ण व्यवस्था में काफी विस्तार हुआ था। तो देखिएगा ऋग्वैदिक काल की तरह है परिवार पितृ प्रधान था, ठीक है ना। तो ऋग्वैदिक काल में जैसे परिवार जो था वह पितृ प्रधान था, वैसे ही उत्तर वैदिक काल में भी क्या है, परिवार है वह पितृ प्रधान है और परिवार है वह संयुक्त था, सारे लोग शामिल में रहते थे। परिवार में गृहपति पिता होता था, घर का जो मुखिया होता था वह कौन होता था, पिता होता था। अब देखिएगा ये तो ऋग्वैदिक काल में और उत्तर वैदिक काल में समानता थी परिवार को लेकर। अब क्या होता है कि धीरे धीरे परिवर्तन स्टार्ट होता है। उत्तर वैदिक काल में ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र में समाज का चार सही विभाजन शुरू हुआ था, ठीक है ना। तो अब क्या है कि एकदम से क्लियर कट पता चलने लगा था कि कौन ब्राह्मण है, ब्राह्मण का कार्य क्या है, कौन क्षत्रिय है, कौन वैश्य है, कौन शूद्र है, ठीक है ना। समाज में इनका स्पष्ट तौर पर विभाजन हो चुका था। लेकिन साथ ही साथ क्या होता है कि महिलाओं की स्थिति में गिरावट आई थी, ठीक है ना। और इसके साक्ष्य भी मिले हैं, जैसे कि ऋग्वेद में पुत्रों के जन्म की कामना की गई है, लेकिन पुत्रियों के जन्म को हतोत्साहित नहीं किया गया।
अथर्ववेद में पुत्रों के जन्म की कामना की गई है, लेकिन पुत्रियों के जन्म को दुख का कारण माना गया है। इसी प्रकार मैत्रायणी संहिता में स्त्री की तुलना मदिरा, विष तथा पासे से की गई है, ठीक है ना। और इसी प्रकार से जो गार्गी संवाद है उसमें याज्ञवल्क्य है वह एक वाद विवाद करते हैं और यागवल याज्ञवल्क्य और गार्गी दोनों के बीच में वाद विवाद होता है और वो गार्गी को डांट कर चुप करा देते हैं। तो इन सभी साक्ष्यों से हमें ये पता चलता है कि उत्तर वैदिक काल आते आते जो स्त्रियां हैं उनकी दशा में गिरावट आई थी। अब देखिएगा, इस वीडियो में हम उत्तर वैदिक काल से की जो सामाजिक दशा है उससे संबंधित निम्नलिखित बिंदुओं से जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, आश्रम व्यवस्था, पारिवारिक जीवन कैसा था, भोजन व्यवस्था कैसी थी, वेशभूषा कैसी थी, मनोरंजन के साधन क्या थे, शिक्षा कैसी थी, पुरुषार्थ, और फिर क्या होता है कि इसमें जो उत्तर वैदिक काल है इसमें समाज में कई प्रकार के चेंजेस आए थे, लोगों ने इनको अपनाया भी था। उनमें जैसे कि पुरुषार्थ है, त्रिऋण है, पंच महायज्ञ हैं, सोलह संस्कार हैं, विवाह व्यवस्था है, उपनयन संस्कार है, स्त्रियों की दशा कैसी थी और वर्ण व्यवस्था कैसी थी, इन सभी के बारे में हम एक एक पॉइंट से पढ़ेंगे। तो देखिएगा, सबसे पहले पढ़ते हैं आश्रम व्यवस्था। तो उत्तर वैदिक काल में तीन आश्रमों में आर्यों ने जीवन को व्यवस्थित कर दिया था, ठीक है ना। तो आश्रम कितने थे वैसे? चार थे, लेकिन उत्तर वैदिक काल में तीन आश्रमों का वर्णन किया गया है। अब देखिएगा, वैसे तो इन लोगों ने जीवन को चार वर्गों में बांटा था। कौन कौन से थे? ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास। लेकिन लिखित रूप में तीन ही आश्रमों का का जो तीन ही आश्रमों के बारे में हमें उत्तर वैदिक काल के बारे में लिखित तौर पर साक्ष्य मिले हैं। लेकिन चौथे आश्रम अर्थात संन्यास आश्रम पर अवैदिक परंपराओं, कौन कौन सी थी अवैदिक परंपराएं? श्रमण परंपरा जैसे जैन, बौद्ध धर्म का प्रभाव हमें दिखाई देता है। पहली बार जाबालोपनिषद में चारों आश्रमों का उल्लेख मिलता है, ठीक है ना। तो उत्तर वैदिक काल में तीन आश्रमों के बारे में जानकारी हमें लिखित तौर से मिलती है, लेकिन चारों आश्रमों के बारे में हमें जानकारी लिखित तौर पर सबसे पहले जाबालोपनिषद में प्राप्त होती है। तो ये क्वेश्चन कई बार आ भी चुका है एग्जाम में, तो आपको ढंग से देखना चाहिए कि भाई पहली बार चारों आश्रमों का उल्लेख कहाँ पर मिलता है हमें? जाबालोपनिषद में। अब देखिएगा, उत्तर वैदिक कालीन लोगों की जो पारिवारिक व्यवस्था है वो कैसी थी।
उत्तर वैदिक कालीन समाज भी पितृ प्रधान था तथा संयुक्त परिवार की प्रथा थी। परिवार के सभी सदस्य परिवार के मुखिया पुरुष का आदर करते थे। देखिएगा भोजन। उत्तर वैदिक काल में वैदिक काल की तरह ही भोजन किया जाता था। विशेष अवसरों पर तथा विशेष उत्सवों एवं त्योहारों पर मांस अवश्य रखा जाता था, अर्थात खाया जाता था। अब देखिएगा वेशभूषा। तो उत्तर वैदिक कालीन लोगों की वेशभूषा में वैदिक काल की तरह है वेशभूषा रही, उन्हीं वस्त्रों का प्रयोग होने लगा था। मनोरंजन के साधन तो विभिन्न अवसरों पर जुआ खेलने, रथ की दौड़ और घुड़ घुड़दौड़ का आयोजन होता था। नाचने, गाने और बजाने का शौक सभी लोग करते थे। उत्तर वैदिक काल में सततंतु अर्थात सौ तार वाला बाजा बजाया जाता था। ये मनोरंजन के साधन थे। अब देखिएगा शिक्षा। तो उत्तर वैदिक काल में शिक्षा का प्रमुख विषय वेद था। वेदों के अध्ययन के साथ साथ विज्ञान, गणित, भाषा तथा युद्ध कला आदि की भी शिक्षा दी जाती थी। छात्र गुरु के निकट बैठकर कठोर व सादा जीवन व्यतीत करते हुए ज्ञानार्जन करते थे। इसे उपनिषद कहा जाता था, ठीक है ना। उप यानी पास में, तो पास में बैठकर छात्र हैं वो गुरु के पास में बैठकर ज्ञान प्राप्त करते थे, इसे उपनिषद भी कहा जाता था। अब देखिएगा स्त्रियों की दशा। तो उत्तर वैदिक काल के आते आते स्त्रियों के सम्मान, स्त्रियों का जो सम्मान है वह कम हो गया था। वे संपत्ति की उत्तराधिकारी नहीं थी। इस समय स्त्रियों को भोग की वस्तु समझा जाता था। इस समय विदुषी महिला गार्गी एवं मैत्रेयी थी। स्त्रियों की दशा दयनीय थी। स्त्रियों को सूरा व जुआ की वस्तु माना जाता था। कन्याओं के जन्म को अशुभ माना जाने लगा। सती प्रथा का प्रश्न नहीं था और स्त्रियों को शिक्षा का अधिकार भी प्राप्त था। तो स्त्रियां वैसे शिक्षा भी धारण करती थी, सब कुछ करती थी, लेकिन फिर भी अपन देखते हैं तो गिरावट आई थी उनकी दशा में, उनकी दशा अब दयनीय थी। अब देखिएगा अगला आता है वर्ण व्यवस्था। तो वर्ण व्यवस्था कैसी थी? इस काल में वर्ण व्यवस्था में जटिलता बढ़ी तथा भेदभाव भी दिखाई देने लगा। वर्ण व्यवस्था जन्म पर आधारित हो गई। समाज पुरुष प्रधान था तथा पुरुष तत्वों की प्रधानता बढ़ती गई। समाज चार वर्णों में विभक्त था। वो चार वर्ण कौन कौन से थे? ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य एवं शूद्र।
अब देखिएगा चार वर्ण। तो उत्तर वैदिक काल चार वर्णों में विभक्त था और ये चारों वर्ण अपने अपने वर्ण के अनुसार कार्य करते थे। जैसे कि ब्राह्मण था तो ब्राह्मण वह समाज का सर्वोच्च स्थान प्राप्त करता वर्ण था। इस वर्ण ने यज्ञ, कर्मकांड, मंत्रोच्चारण के आधार पर सर्वोच्चता प्राप्त की। अब देखिएगा ब्राह्मण लोगों का कार्य क्या था? यज्ञ करना, यज्ञ कराना, दान लेना, जिसे अदाई भी कहा जाता था, वेदों का अध्ययन करना और शिक्षा देना। अगला वर्ण था क्षत्रिय। तो समाज में जो दूसरा प्रमुख वर्ण है वह कौन सा वर्ण था? क्षत्रिय वर्ण। इसका कार्य क्या था? युद्ध में नेतृत्व करना, सुरक्षा करना, शासन चलाना, यज्ञ कराना, वेदों का अध्ययन करना और दान देना। ठीक है। अगला वर्ण आता है वैश्य। तो तीसरा प्रमुख वर्ण है ये वैश्य वर्ण था। इसका कार्य क्या था? वार्ता अर्थात कृषि, पशुपालन तथा वाणिज्य व्यापार करना। और इसके अलावा क्या था? यज्ञ कराना, दान देना, वेदों का अध्ययन करना और इनको अनस्य बलि क्रेता कहा गया, एकमात्र कर देने वाला। तो कई बार ये भी पूछ लेते हैं अनस्य बलि कर्ता कौन सा वर्ण था? वो था आपका वैश्य वर्ण। और अनस्य बलि कर्ता किसे कहा गया है? एकमात्र कर देने वाला वर्ण। अगला वर्ण आता है शूद्र। तो सबसे निम्न स्थान पर स्थित वर्ण कौन सा था? शूद्र वर्ण था। इसका कार्य क्या था? सेवा करना। इस वर्ण को अनस्य प्रेस्य भी कहा गया है। तो अनस्य प्रेस्य कौन सा वर्ण था? शूद्र वर्ण। और अनस्य प्रेस्य अर्थात इनको कोई भी कार्य के लिए बुला सकता है तथा भेज सकता है। भाई कोई भी इनको बुला सकता है कि आप हमारा काम करो, और इनका कार्य क्या था? सेवा करना था। लेकिन शूद्रों को अछूत नहीं माना गया है, अर्थात वो अभी तक यहाँ पर अस्पृश्यता का कोई भाव नहीं दिखाई देता उत्तर वैदिक काल में। ठीक है। अब देखिएगा तैत्तिरीय जो ब्राह्मण है उसमें संबोधन बताए गए हैं अलग-अलग वर्णों के, वो देखिएगा। ब्राह्मण के लिए एही अर्थात आइए, क्षत्रिय आगही आओ, वैश्य आद्रव जल्दी आओ और शूद्र आधव दौड़ कर आओ। तो ये भी कई बार पूछ लेते हैं, ढंग से देखिएगा इसको। अगला आता है उपनयन संस्कार। तो उपनयन संस्कार अर्थात जनेऊ धारण करना। तो उपनयन संस्कार का अधिकार केवल ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य को ही दिया गया।
शूद्रों को उपनयन संस्कार का अधिकार नहीं था। वेदों के अध्ययन का अधिकार द्विजों को था। द्विज अर्थात दोबारा जन्म लेने वाला। और द्विज में कौन कौन से आते थे वर्ण? ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य। कई बार पूछ लेते हैं द्विज में कौन कौन है, तो वो है ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य। द्विज को जनेऊ धारण करने के लिए अलग अलग ऋतु का पालन करना पड़ता था। वो कौन कौन से थे? ब्राह्मण है वह सूत, जो सूत धागा होता है उसकी जनेऊ धारण करता था कब? बसंत ऋतु में। क्षत्रिय सन की करता था और ग्रीष्म ऋतु में। वैसे ऊन, ऊन की जनेऊ धारण करता था कब? शीत ऋतु में। अब देखिएगा पुरुषार्थ, तो पुरुषार्थ चार थे। पुरुषार्थ मनुष्य का सर्वांगीण विकास करता है। ये चार पुरुषार्थ कौन कौन से थे? धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष। धर्म अर्थात नैतिक कर्तव्यों का समूह है, यह ब्रह्मचर्य आश्रम में प्राप्त किया जाता था। अर्थ बौद्धिक आवश्यकताओं की पूर्ति करना गृहस्थाश्रम के लिए होता था। काम संतानोत्पत्ति करना गृहस्थाश्रम के लिए होता था। ये मोक्ष जन्म मरण चक्र से मुक्ति तथा जीवन के दुखों से मुक्ति, ये संन्यास अर्थात वानप्रस्थ आश्रम के लिए होता था। तो ये चार पुरुषार्थ थे, कौन कौन से थे? धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष। और ये एक मनुष्य के सर्वांगीण विकास के लिए आवश्यक थे। अब देखिएगा मोक्ष था, इसके दो रूप हैं, कौन कौन से? संदेह मुक्ति मोक्ष और विदेह मुक्ति मोक्ष। तो संदेह मुक्ति मोक्ष में कौन सा मोक्ष आता है? जीवन से मुक्ति, अर्थात महावीर स्वामी, महात्मा बुद्ध, कृष्ण आदि ने मोक्ष का संदेह मुक्ति जो मोक्ष है अर्थात रूप है वो अपनाया, और अर्थात इसी जीवन में मिलने वाला मोक्ष। और विदेह मुखी मुक्ति मोक्ष मरने के बाद मिलने वाला मोक्ष। अब देखिएगा उत्तर वैदिक काल में विवाह व्यवस्था कैसी थी? तो विवाह एक पवित्र क्रम माना गया है तथा स्त्री पुरुष दोनों के लिए ही विवाह अनिवार्य माना गया। कहीं कहीं पर आजीवन अविवाहित रहने वाली कन्याओं का वर्णन भी मिलता है। अब देखिएगा विवाह व्यवस्था में आठ प्रकार के विवाह प्रचलित थे। अब देखिएगा जो हमने नीचे जो नीचे लिखे प्रारंभ के चार विवाह को धर्म द्वारा सहमति प्राप्त थी तथा नीचे के चार विवाह को धर्म द्वारा सहमति नहीं थी। अब जो सहमति वाले विवाह वो कौन कौन से थे? ब्रह्म विवाह, देव विवाह, प्रजापति विवाह है।
और इस प्रकार से देखिएगा, हम देखते हैं, एक आपका आता है आर्ष विवाह, ठीक है। अब देखिएगा ब्रह्म विवाह कौन सा विवाह था? तो ब्रह्म विवाह पिता अपनी पुत्री के लिए योग्य वर की, अर्थात जो वेदों का ज्ञाता हो, तलाश करता था। अर्थात वर्तमान जो विवाह प्रणाली है ना भाई, अब भी तो यही होता है, पिता अपनी पुत्री के लिए एक योग्य वर की कामना करता है, तलाश करता है। तो वैसे वैसा ही विवाह कौन कौन सा विवाह था? ब्रह्म विवाह। फिर अगला आता है आपका देव विवाह। तो यह ब्राह्मणों में प्रचलित था। कन्या का पिता यज्ञ का आयोजन कराता है, तो जो युवक रीति पूर्वक मत का संपादन करता उससे पुत्री का विवाह हो जाता था। ये देव विवाह होता था। अगला विवाह आता है प्रजापत्य विवाह। आज के विवाह के समान था। कन्या का पिता वर को ढूंढकर धार्मिक कर्तव्यों का निर्वहन करता था, अर्थात कन्यादान भी वो करते थे, आज भी कन्यादान करते हैं, ठीक है। अगला विवाह आता है आर्ष विवाह। तो कन्या का पिता युवक से एक जोड़ी गाय बैल की मांग करता है, वो होता था आपका आर्ष विवाह। तो ये जो चार जो विवाह है, ब्रह्म विवाह, देव विवाह, प्रजापति विवाह और आर्ष विवाह, ये चारों के चारों क्या है, धर्म द्वारा सहमति प्राप्त विवाह थे। अब देखिएगा अपन देखते हैं असहमति प्राप्त विवाह कौन से थे। गंधर्व विवाह है, असुर विवाह है, राक्षस विवाह है और पैशाच विवाह है। तो गंधर्व विवाह है, वर तथा कन्या दोनों प्रेमासक्त होकर विवाह कर लेते हैं। असुर विवाह में कन्या की बिक्री होती थी, गरीब कन्या को खरीद कर विवाह करना असुर विवाह था। राक्षस विवाह है, बलपूर्वक कन्या का हरण कर विवाह किया जाता था। क्षत्रियों में इसे स्वीकार किया गया है, जैसे पृथ्वीराज संयोगिता का विवाह है। पैशाच विवाह है, सबसे निकृष्ट विवाह है, अर्थात सबसे गंदा जो विवाह का तरीका था वो था आपका पैशाच विवाह है। इसमें सोती हुई मंदबुद्धि कन्या के साथ बलात्कार करना। अगला आता है त्रिऋण। तो त्रिऋण क्या थे? अर्थात तीन ऋण जो एक गृहस्थ व्यक्ति को चुकाने होते थे, वो कौन से थे? देवऋण, पितृऋण और ऋषि ऋण। देवऋण में क्या था? मनुष्य के भाग्य निर्धारण में देवताओं की भूमिका होती है, इसलिए यज्ञ करने में देवऋण से मुक्ति मिलती है। पितृऋण, माता पिता ने जन्म दिया है तो विवाह करके संतानोत्पत्ति अर्थात पुत्र की प्राप्ति करना पितृऋण। ऋषि ऋण, विद्या अध्ययन में गुरुजनों की भूमिका है, वेदों का अध्ययन और दान देना ही ऋषि ऋण था। अगला आता है पंच महायज्ञ। तो पंच महायज्ञ अर्थात पांच महायज्ञ कौन से थे? देवयज्ञ, जिसे ब्रह्मयज्ञ भी कहा गया है, पितृयज्ञ, ऋषि यज्ञ, भूत यज्ञ और नृ यज्ञ, जिसे अतिथि या मानव यज्ञ भी कहा गया है। तो देखिएगा देव यज्ञ या ब्रह्म यज्ञ क्या था?
इसमें यज्ञ अनुष्ठान करवाया जाता था। पितृयज्ञ में पूर्वजों के प्रति श्राद्ध तर्पण करना, ऋषि यज्ञ वेदों का अध्ययन और दान देना, भूत यज्ञ समस्त जीवों को बलि प्रदान करना, यह बलि अग्नि में न डालकर चारों दिशाओं में खुले में रखी जाती है, जैसे पक्षियों के लिए अनाज, चींटियों के लिए अनाज आदि। ठीक है, ये भूत यज्ञ था। नृ यज्ञ, इसे अतिथि और मानव यज्ञ भी कहा गया है। तो अतिथि सत्कार गौतम धर्म सूत्र में कहा गया है कि अतिथि न केवल आपके घर में भोजन करता है बल्कि आपके पापों का भी वो भक्षण करता है। तो इस प्रकार से पंच महायज्ञ भी उत्तर वैदिक काल में प्रचलित हुए थे। फिर आते हैं सोलह संस्कार। तो गर्भाधान, पुंसवन, सीमंतोन्नयन, जात कर्म, नामकरण, निष्क्रमण, अन्नप्राशन, चूड़ा कर्म, कर्णभेद, विद्यारंभ और उपनयन, वेदाध्ययन, केशांत समावर्तन, विवाह और अंत्येष्टि संस्कार। तो देखिएगा सोलह संस्कार हैं वो उत्तर वैदिक काल के समाज में प्रचलित थे। ये देखिएगा कौन कौन से थे। सबसे पहला था गर्भाधान, यह संस्कार जन्म से पूर्व किया जाता था। पुंसवन, यह संस्कार भी जन्म से पहले ही किया जाता था। सीमंतोन्नयन, यह भी जन्म से पहले किया जाता था तथा गर्भ की रक्षा के लिए विष्णु की प्रार्थना की जाती थी। जातकर्म, गर्भनाल काटी जाती है तथा पिता शहद व गुड़ बच्चे को चटाता है। नामकरण, इसमें बच्चे का नाम रखा जाता है। निष्क्रमण, बच्चे को चार सप्ताह के बाद घर से बाहर निकाला जाता है तथा सूर्य के दर्शन करवाए जाते हैं। अन्नप्राशन, बच्चे को प्रथम बार अन्न खिलाया जाता है। चूड़ा कर्म, इसमें बच्चे का प्रथम टाइम मुंडन किया जाता था। कर्णवेध, कानों में छिद्र ब्राह्मणों के लिए आवश्यक होता था, तो बच्चे के कानों में छिद्र ब्राह्मणों के द्वारा कर किए जाते थे। विद्यारंभ, घर में ही माता पिता के संरक्षण में बच्चे की विद्या की शुरुआत की जाती थी। उपनयन संस्कार, तो जनेऊ धारण करना ही उपनयन संस्कार था। ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य ब्रह्मचर्य आश्रम की शुरुआत इस संस्कार के बाद हुई थी। तो उपनयन अर्थात जनेऊ धारण करना और ब्राह्मण क्षत्रिय तथा वैश्यों को उपनयन संस्कार किया जाता था। शूद्रों का और स्त्रियों का उपनयन संस्कार नहीं होता था। और उपनयन संस्कार के बाद ब्रह्मचर्य आश्रम की शुरुआत होती थी।
वेदाध्ययन, गुरु के समीप वेदों का अध्ययन, बालक की औपचारिक औपचारिक शिक्षा शुरू होती थी। केशांत अर्थात गोदान तो 16-17 वर्ष में आयोजित जब पहली बार दाढ़ी मूछ आती थी तो गुरु के आश्रम में ही इनको साफ किया जाता था, ठीक है ना। ये केशांत संप्रदाय, सॉरी आपका केशांत संस्कार होता था। और इससे हमें पता चलता है कि उत्तर वैदिक काल में सफाई के प्रति लोगों में जागरूकता थी। समावर्तन, शिक्षा पूरी होने के बाद आयोजित गुरु को दान दिया जाता था। इस संस्कार के बाद ब्रह्मचर्य आश्रम की समाप्ति होती है और औपचारिक शिक्षा समाप्त हो जाती है तथा स्नातक उपाधिकरण, ज्ञान रूपी सागर में स्नान व्यक्ति कर लेता है। तो समावर्तन संस्कार में क्या क्या होता था? शिक्षा पूरी होती थी और एक प्रोग्राम का आयोजन होता था तथा गुरु को दान दिया जाता था और ब्रह्मचर्य आश्रम भी समाप्त होता है, औपचारिक शिक्षा समाप्त होती है तथा स्नातक की उपाधि मिलती है। तो कई बार क्वेश्चन आता है कि भाई स्नातक की उपाधि कौन से संस्कार के बाद मिली, तो वो आपका समावर्तन संस्कार, ठीक है। विवाह है, पंद्रवा जो संस्कार था वह था विवाह है। तो आठ प्रकार के विवाह गृहस्थ आश्रम की शुरुआत इस संस्कार से प्रारंभ। तो उत्तर वैदिक काल में जो पंद्रवा संस्कार था, जो सोलह संस्कारों में पंद्रवा जो संस्कार था वह था विवाह संस्कार, और इसमें व्यक्ति का विवाह होता था तथा गृहस्थ आश्रम की शुरुआत होती थी। अंत्येष्टि संस्कार, तो मरने के बाद अंतिम संस्कार ही कौन सा संस्कार था? अंत्येष्टि संस्कार। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हमने उत्तर वैदिक काल के समा उत्तर वैदिक कालीन समाज के बारे में जितने भी महत्वपूर्ण जानकारी हमें प्राप्त थी वो आप सभी के साथ हमने शेयर करी, आपको पढ़ाया, आपको बताया है। और, और भी आपको यदि वीडियोस देखने हो, इतिहास से संबंधित जानकारी प्राप्त करनी हो तो आप हमारे YouTube channel India old age को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।